यज्ञानाम जप यज्ञो अस्मि, जिसके लिए भगवान ने कहा, ध्रुव इस जप यज्ञ में लग गया था और अपने अहंकार की, अपने सूक्ष्म मान्यताओं की और संस्कारों की जप यज्ञ में अनजाने में ही बलि हो जाती और भगवत भाव, भगवत मान्यता, भगवत ज्ञान उभरने लगता है। 5 वर्ष का ध्रुव नारद जी की कृपा को ऐसा तो पचाया कि बड़े बड़े योगी भी आश्चर्य करने लगे। श्रद्धा पूर्वा सर्वधर्मा मनोरथा फलप्रदाः, श्रद्धया साध्यते सर्वम श्रद्धया तुष्यते हरि। श्रद्धा सारे शुभ कर्मों की मूल है। श्रद्धा सब धर्मों की फलदायिनी वो माता है। जिसके जीवन में श्रद्धा नहीं, उसका जीवन तो पशु से भी बदतर है। जो श्रद्धा भगवान के प्रति, धर्म के प्रति, सत्पुरुषों के प्रति हमारी श्रद्धा बढ़ाता है, वो तो है हमारा परम हितैषी। और जो हमारी श्रद्धा तोड़ता है वो तो खुद तो पाप करता है, लेकिन कुटुंब खानदान को भी तबाह करता है, और जिससे अश्रद्धा की बात करता है उसकी भी शांति और पुण्य नाश कर देता है। कबीर जी ने कहा, कबीरा निंदक ना मिलो पापी मिलो हजार, एक निंदक के माथे पर लाख पापिन को भार। तो ध्रुव को गुरु नारद जी मिले और ध्रुव किसी की इधर उधर की बातों में नहीं आया और लग गया मौन और जप DHYAN में। ऐसा लगा, ऐसा लगा कि तन की सुधि नहीं रही, मन की तो बात ही कहाँ है। तन की सुधि न जिसको, जन की कहाँ से प्यार। ध्रुव पहले तो जल और फल आदि लेता, कंदमूल लेता, धीरे धीरे DHYAN में इतना मग्न हो गया कि ध्रुव का बाह्य जगत विस्मरण होता गया और उसकी प्राण कला सूक्ष्म सूक्ष्मतर सूक्ष्मतम बन गई। जब इस प्रकार जप करता है आदमी, तालबद्ध जप करता है, तो मन एकाग्र होता है। मन एकाग्र होने से प्राण संयत हो जाते हैं और प्राण संयत होने से मन एकाग्र हो जाता है।
मन और प्राण आपस में जुड़े हुए भाई जैसे हैं। तो इंद्रियों का स्वामी मन है और मन का स्वामी प्राण है। जो जप यज्ञ करते हैं विधिवत, उसके प्राण सूक्ष्म होने लगते हैं। हम श्वासोश्वास लेते छोड़ते हैं तो 12 उंगल तक श्वास का फुटकार होता है। अगर जप यज्ञ में लग जाए, जो लोग अनुष्ठान करते हैं उनको आनंद आने लगता है, शांति मिलने लगती है। लेकिन जितना अनुष्ठान की विधि जानकर करते हैं उतना वो ज़्यादा फायदा करते हैं। विधि में एक तो तत्परता, दूसरा संयम, तीसरी श्रद्धा, अर्थात एकाग्रता, संयम और श्रद्धा। ये तीन चीज जितनी अधिक होगी उतना जापक को, अनुष्ठान करने वाले को विशेष लाभ होता है। एक अनुष्ठान से एक महाभारी ब्रह्म हत्या जैसा पाप नष्ट होता है। नथुराम शर्मा करके एक विद्यार्थी था। विद्या अध्ययन के बाद अपने माँ बाप के कुल खानदान वतन में आए। तो शादी शुदी कराएंगे बेटे को। तो देखा विद्यार्थी ने कि हमारे कुल खानदान में तो लक्ष्मी देवी की कमी है, तो मैं एक अनुष्ठान कर लूं धन प्राप्ति के लिए, माँ गायत्री से वरदान ले लूं। 24 अक्षर होते लंबा मंत्र है, 6 महीने में अनुष्ठान पूरा होता है। 24 अक्षरों वाला गायत्री मंत्र अनुष्ठान चालू किया, 6 महीने पूरे हो गए, अनुष्ठान पूरा हुआ, लेकिन माताजी प्रकट नहीं हुई। सोचा कि कोई पाप कर्म होंगे वो नष्ट हुएंगे तो अब करूंगा तो माताजी आ जाएगी। दूसरा किया, फिर भी माताजी तो नहीं आई, वरदान लक्ष्मी प्राप्ति का नहीं मिला। बीच में थोड़ी गैप कुछ दिन की रख के फिर तीसरा अनुष्ठान किया। ऐसे करते करते 12 साल में 23 अनुष्ठान कर डाले। अब तो 36 साल के हो गए। सोचा कि 36 साल की उम्र हो गई, अब शादी करेंगे, फिर कब संतान होगी और कब वो बुढ़ापे में हमारी संभाल लेगी, तो संसार में हम तो पिस मरेंगे, खप जाएंगे, कोई लाभ नहीं है गृहस्थी जीवन में। अभी इस उम्र में उन्होंने संन्यास ले लिया। संन्यास लेकर जो ही स्नान करके मंत्र का जाप किया तो प्रकाश प्रकाश, उसमें माँ गायत्री प्रकट हो गई। वरम ब्रूयात वरम ब्रूयात, वरदान मांग लो वरदान मांग लो। बोले माँ अब तो मैं साधु बन गया, सन्यासी, रोटी का टुकड़ा तो कहीं भी मिल जाएगा। जिस समय वरदान की जरूरत थी उस समय तो माताजी आप आए नहीं, और अभी हम साधु बन गए, अब आप आए। तो माताजी ने कहा कि एक एक तुम्हारे अनुष्ठान से एक एक महापातक की 100 छोटे मोटे पाप तक एक महापातक बनता है। तो ऐसे तुम्हारे एक एक अनुष्ठान से एक एक महापातक, बड़ा भारी पाप जो कई जन्मों तक भोगना पड़े, वो एक एक अनुष्ठान से तुम्हारा भस्म हो गया एक महापातक। 23 अनुष्ठान से तुम्हारी 23 ब्रह्म हत्याओं जैसे भारी महापातक नष्ट हो गए। 24वां तुमने संन्यास की दीक्षा ली, एक ब्रह्म हत्या उसकी दूर हुई। अब तुम्हारे बुलाने मात्र से मैं खिंच के आ गया। और ये देखो तुम्हारे पूर्व जन्म के कर्मों के काले पहाड़ एक एक अनुष्ठान से नष्ट हो गए लोग। बाद में तो बड़े भारी विद्वान और प्रसिद्ध संत बने, और उनकी पंचदशी वेदांत का बहुत ऊंचा ग्रंथ है, और मेरे गुरुदेव ने उस पंचदशी के द्वारा ही मुझे SATSANG जैसे योग वशिष्ठ होता है ऐसे ही पंचदशी एक पढ़ता था और गुरुजी ने कृपा बरसाई थी। ऐसे ही मधुसूदन सरस्वती वे भी अनुष्ठान करने लगे। 2 अनुष्ठान किए लेकिन कृष्ण तो प्रकट नहीं हुए, मूडलेस हो गए। कार्तिक क्षेत्र में आए तो एक मोची ने नजर डाली, बोले बस बाबा जी 2 अनुष्ठान करके थक गए। बोले अनुष्ठान मैं करके आया, इसको कैसे पता चला? मोची को पूछा कि भाई तेरे पास तो कोई ऐसा यंत्र नहीं है, और वो जमाने में ऐसे कोडलेस और सेल्यूलर फोन की तो बात ही नहीं, टेलीफोन का भी इतना विकास नहीं था, तो भाई तेरे को कैसे पता चला? बोले महाराज मैंने अपने भूत भूतण सिद्ध करके रखे हैं, आपके आने से मैंने अपने भूत को मंत्र के बल से बुला के पूछा तो भूत ने आपकी सारी बात बता दी। तो महाराज ने कहा अच्छा भाई तो तेरे भूत भूतण से ही पूछ के बता, तेरे भूत भूतण को ही पाने का मंत्र दे दे, मैं जरा उसको देख लूं जरा, कृष्ण तो नहीं देखे तो तेरा भूत भूतण कैसे है वो तो देख लूं। बोले महाराज ये तो बहुत छोटी साधना है, ये तो 3 दिन में अनुष्ठान सिद्ध हो जाएगा, आप ये लो मंत्र और ऐसे ऐसे जप करना, 3 दिन के अंदर भूत प्रकट हो जाएगा। महाराज ने विधिवत जप किया, 3 दिन तो हो गए, 72 घंटे बराबर पक्के हो गए, न भूत आया न भूतण आई न उसका कोई बच्चा कच्चा आया।
महाराज बोले धाते रहे कि ये तो भूत भूतण भी देखने के लायक नहीं हम रहे। तो मोची को बोला कि भाई अब तेरा भूत भूतण भी तो मेरे को नहीं दिखा। बोले महाराज तनिक ठहरिए। वो उनको वहां मोची खड़ा करके थोड़ा दीवार के सहारे साइड में गया और अपनी विद्या से उनसे बात करके आया। बोले मेरे भूत भूतण कहते हैं कि आपने 2 बार अनुष्ठान किया है, उसका तप तेज का प्रभाव, आध्यात्मिक ओरा आपकी इतनी पावरफुल हो गई कि हम वहां प्रकट नहीं हो सकते, जल मरते। आपने तो जो मंत्र किया त्यों हम खींचने लगे, लेकिन आपका प्रभाव ऐसा कि हम वहां प्रकट नहीं हो सकते। पहले आपने ओमकार का भी जप किया है और अभी श्री कृष्ण के नाम का अनुष्ठान किया है, तो अब एक बार फिर से अनुष्ठान करो तो भगवान कृष्ण प्रकट होंगे और आपको गीता लिखने का संकेत करेंगे, आशीर्वाद देंगे और आपकी गीता बड़ी प्रसिद्ध होगी। मधुसूदन महाराज ने उस मोची की बात ध्यान में लेकर फिर से तीसरा अनुष्ठान किया विधिवत। तीसरा अनुष्ठान पूरा होते ही भगवान कृष्ण उनके कमरे में प्रकट हो गए। जैसे व्यक्ति व्यक्ति से मिलते बातचीत करते, ऐसे प्रकाश पुंज में श्री कृष्ण की आकृति। मधुसूदन महाराज ने उनका आदर सत्कार से भाव बिना यजन पूजन किया और भगवान कृष्ण ने उनको गीता पर टीका लिखने का आशीर्वाद दिया और रहस्य समझाया। मधुसूदन महाराज ने इतनी सुंदर गीता लिखी कि अभी लाखों लोगों के घर में मधुसूदनी गीता है। अपन जब गीता पर प्रवचन करते तो उसका अनुवाद लगभग मधुसूदन महाराज का ही हम पढ़ते। तो तुम ने देखा होगा जिसके घर में गीता होगी, गीता प्रेस वालों की, तो उसमें मधुसूदनी टीका, श्रीमद् भगवत गीता उपनिषदेशु अष्टमो अध्याय समाप्त, कहीं कहीं लिखा होगा मधुसूदनी टीका। तो मधुसूदन महाराज ऐसी ऊंचाई को छू गए थे। तो ये अनुष्ठान चाहे कोई भी करे, लेकिन है ये भगवान नाम जप यज्ञ है। तो भगवान ने गीता में कहा यज्ञोदानम तपश्चर्या पावनानि मनीषणा। यज्ञ दान और तप बुद्धि को पवित्र करते हैं। यज्ञ दान और तप से, यज्ञ से देवता संतुष्ट होते हैं। दान से धन की शुद्धि होती है और तप से इंद्रियों का संयम और तेज बढ़ता है। यज्ञ दान तप कर्म त्याज्यम कार्यम मेव तत्, यज्ञो दानम तपश्चर्या पावनानि मनीषणाम। ये भगवत गीता के 18वें अध्याय का 5वां श्लोक।
तो यज्ञ, दान और तप रूप कर्म को त्याग नहीं करना चाहिए, प्रत्युत उनको तो करना ही चाहिए, क्योंकि यज्ञ, दान और तप ये तीनों ही कर्म मनुष्यों को पवित्र करने वाले हैं। भगवान कठोर शब्द नहीं बोलते हैं, किसी का खंडन नहीं करते, लेकिन अपना मधुर अनुभव मिलाकर कह देते हैं। वैसे तो कर्मकांड में रुचि रखने वाले याज्ञिकों ने श्री कृष्ण ने अन्न मांगा तो दिया नहीं कि हमारी विधि पूरी हो, लेकिन यज्ञ करने वाले ब्राह्मणों की पत्नियों ने कृष्ण की महिमा जानी और प्रेम से उनको भोजन कराया, अन्न आदि दिया। फिर भी कृष्ण कर्मठों की भी निंदा नहीं करते, लेकिन कर्मठ होकर वहीं फिरे मत रहना, आगे बढ़ना, इतना कह देते हैं। तो भगवान कठोर शब्द नहीं कहते, उसके मत का खंडन नहीं करते, अपितु उसमें और विशेषता बताकर उस विशेषता का फायदा लेने को कह देते हैं। कार्यम एव तत्, अर्थात जरूर करना चाहिए। जैसे आटे में पानी डालना ये भी यज्ञ है, सूखे वृक्ष को पानी देना ये भी यज्ञ है, भूखे को अन्न देना ये भी यज्ञ है, अश्रद्धालु की श्रद्धा बनाना ये भी यज्ञ है, अशांत को शांति देना ये भी यज्ञ है, नुगरे को सगुरा बनाना ये भी यज्ञ है। अर्थात जिस कर्म से वस्तु व्यक्ति को, पशुओं को, मनुष्यों को, प्राणियों को सुख मिले, साधुताई मिले, सज्जनता मिले, जिस किसी वस्तु पदार्थ प्रयत्न से दूसरे का मंगल होता हो उसको यज्ञ बोलते हैं। तो यज्ञ करने वाले का पुण्य बढ़ता है, दूसरे का हित का बदला घूम फिर के अपने को मिलता है। लेकिन भगवान ने कहा कि घूम फिर कर वो बदले की इच्छा छोड़कर जब यज्ञ करते हैं तो यज्ञ भौतिक वस्तुओं से किए हुए यज्ञ भी आध्यात्मिक फल देते हैं। जैसे सन्यासी के लिए यज्ञ क्या है? जौ, तिल, घी, शक्कर, सूखा मेवा आदि पदार्थ, औषधियां डालकर जो यज्ञ करते हैं वो तो गृहस्थी के लिए है, कर्मठ के लिए है। लेकिन सन्यासी के लिए यज्ञ, सन्यासी के लिए अथवा परमात्मा को पाए हुए महापुरुषों के लिए यज्ञ, बोले SATSANG करना, ज्ञान उपदेश देना, ज्ञान का अध्ययन करना, ज्ञान स्वरूप में टिकना, परमात्मा के DHYAN में टिकना, दूसरों को टिकाना, ये महापुरुषों का यज्ञ है। तप में भोग वासना का त्याग होता है, दान में धन का त्याग होता है और धन की शुद्धि होती है, और यज्ञ में आदि दैविक देवताओं की तृप्ति होती है। तो इससे कर्ता को बुद्धि शुद्धि अगर करता इसका फल भोगे तो स्वर्ग आदि, यहाँ धन आदि यश पाता है। अगर कर्ता ये नश्वर इच्छा न करे तो कर्ता का अंतःकरण पवित्र होता है और परब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति होने में यज्ञदान सहायक हो जाते हैं। लेकिन भगवान ये भी कहते हैं कि यज्ञदान तप करना तो चाहिए, लेकिन उसकी आसक्ति न रहे। एक आदमी है, दिया जलाता है, अब दिया जलाता है, रोज यज्ञ करता है, अभी पैसे नहीं है तो किसी से घी मांग लेता है, किसी से कोई चीज वस्तु कहीं से चुरा लेता है और फिर यज्ञ करता है। तो ये आसक्ति जो है बुरी बला है। भोग की आसक्ति भी बुरी बला है और इस प्रकार की चोरी करके या भीख मांग के भी शुभ कर्म करने की आसक्ति भी बुरी बला है। जब आपके पास है तो किया, नहीं है तो फिर चोरी किया है, भीख मांगा और फिर यज्ञ किया, चोरी किया और फिर दिया जलाया, मांग के जलाया, नहीं नहीं, फिर तो जप यज्ञ तो वैसे ही सबके लिए अनुकूल है। तो भगवान नाम जप करते करते मालाएं इतनी हुई और एक एक माला करते सिर आंखों पे माला लगाया कि भगवान ने ही भगवान का नाम जपाया मेरे से, मैं भगवान का नाम जप रहा हूँ, ये भगवान की प्रेरणा से ही हो रहा है। और मैं ठीक किया कि गलत किया वो मेरा परमेश्वर जानता है, परमेश्वर के लिए मैं तो कर रहा हूँ। तो जब भगवत प्रीति के लिए जप करे तो वो बड़ा उत्तम यज्ञ हो जाता है। तो भगवान ने कहा यज्ञानाम जप यज्ञो अस्मि, सभी यज्ञों में जप यज्ञ मैं हूँ। तो अनुष्ठान करने वाले को फिर दूसरे अलग से यज्ञ करने का आग्रह नहीं होता, कोई कर ले तो ठीक। अनुष्ठान की पूर्ति के दिन जितने लाख मंत्र जप किए उसका 10वां हिस्सा और कर ले मालाएं, फिर जितनी मालाएं 10वां हिस्सा में हुई उसका 10वां हिस्सा आहुति डाल के यज्ञ कर ले, जितनी आहुतियां डाल के यज्ञ किया उसका 10वां हिस्सा गरीब गुरबे ब्राह्मण पवित्र व्यक्तियों को भोजन करा ले। तो ये इष्ट मंत्र सिद्धि की विधि है। आध्यात्मिक कर्म वो होता है कि भौतिक वस्तुओं से परमात्मा प्राप्ति करो तो वो आध्यात्मिक कर्म धर्म बन जाता है। और आदि भौतिक वस्तुओं से फल की इच्छा छोड़े बिना कर्म करते हैं तो वो कर्म आध्यात्मिक कर्म हो जाता है। लेकिन आध्यात्मिक कर्म करते और आदि भौतिक वस्तु की इच्छा करते हैं तो वो धर्म नहीं होता, एक प्रकार का धंधा हो जाता है। तो हिंदू धर्म की विशेषता है कि आपके कर्म करने की रीत से परिस्थितियां बदल जाती है। जैसे तुलसी के पत्ते हैं, तुलसी के पत्ते खाने चाहिए, इससे जलंधर भगंदर की बीमारी नहीं होती, एसिडिटी की बीमारी नहीं होती, और रोज खाने से कैंसर की बीमारी भी मिट जाती है। अतः तुलसी के पत्ते खाने चाहिए। तो ये तुलसी के पत्ते खाने का फल क्या है? आदि भौतिक फल पाया आपने। लेकिन अब इसी तुलसी के पत्तों से आदि भौतिक फल तो हो ही जाता है, लेकिन आध्यात्मिक फल कैसे होगा? कि तुलसी के पत्ते लिए और भगवान की प्रिया है तुलसी माता जी, और तुलसी के प्रति आदर भाव श्रद्धा से तुलसी तोड़ी। इतवार को नहीं तोड़ते, इतवार को तुलसी तोड़ना वर्जित है। 8 दिन तक तुलसी बासी नहीं मानी जाती। भगवान को स्नान आदि कराया शालिग्राम को या भगवान नारायण को, अथवा भगवान की पूजा की और वहां जल रखा तुलसी डाल के, बाद में वो तुलसी लिया भगवान का प्रसाद समझ के, जल लिया तो भगवान का चरणामृत समझ के। तो ये आदि भौतिक जल, आदि भौतिक तुलसी के पत्ते, लेकिन भावना है भगवान का प्रसाद है, तो ये हो गया आपके लिए धर्म।